नमस्कार, स्वागत है आपका हमारे चैनल पर। congress party के नेता Rahul Gandhi की सदस्यता खत्म होने के बाद congress party लगातार Modi सरकार पर हमलावर है। इसी कड़ी में राजघाट पर संकल्प सत्याग्रह किया गया। Priyanka Gandhi Vadra ने वहां तमाम जो कार्यकर्ता थे congress party के उन्हें संबोधित किया और इसी को लेकर acharya pramod krishnam जो कि congress party के नेता हैं, उन्होंने एक ट्वीट किया और लिखा कि राजघाट पर साक्षात दुर्गा प्रकट हुई हैं, यानी Priyanka Gandhi Vadra को दुर्गा कहा है। और इसी पूरे मामले पर बातचीत करने के लिए हमारे साथ हैं वरिष्ठ पत्रकार अजय जी, उनसे बातचीत करेंगे और जानेंगे आ, उनकी राय। सर, जिस तरीके से acharya pramod krishnam ने Priyanka Gandhi Vadra को दुर्गा कहा है, क्या आपको लगता है कि वो दुर्गा का रूप है?
देखिए, ये भद्दा मजाक है। दुर्गा के लिए सनातनी वो उस तरह से रहना भी होता है। दुर्गा जी एक उसमें रहती थी, सनातन उस पर रहती थी, तो इनको दुर्गा बनने के लिए सनातनी होना पड़ेगा। अच्छा, दूसरी बात ये है कि दुर्गा से तुलना करना नौ दुर्गा में बड़ा गलत है। दुर्गा जी सर्व सर्वत्र के लिए, पूरी दुनिया के लिए सब जगह थे और दुर्गा जी का अपना एक वो था। आज भी दुर्गा जी की पूजा जैसे पाकिस्तान में कई जगह है, maa durga के जहाँ अंग गिरे थे, दाहिना हाथ शारदा में गिरा था, तो आज भी वहाँ के लोग माई कहते हैं, वहाँ का मुस्लिम भी कहता है। और इनका दुर्गा से तुलना करना ये देखिए शोभा नहीं देता। अगर ये दुर्गा थी तो ये क्या है, ये क्या रक्तबीज है? ये रक्तबीज की भी पोजीशन में नहीं है प्रमोद कृष्णम। और प्रमोद कृष्णम जी को खुद इनके देखिए आंख में इस समय मोतियाबिंद है। है। दूसरी बात, सावन आने पर आ रहा, अभी तो गनीमत है, अभी तो प्रमोद कृष्णम जी तो बड़े अच्छे ढंग से बोल रहे हैं। अभी सावन आ जाएगा तो सावन में सब इनको सब कुछ हरा हरा दिखेगा और दो महीने बाद सावन आ रहा है। दूसरी बात, प्रमोद कृष्णम जी खुद इतने काबिल हैं, संभल से चुनाव लड़ें और लखनऊ से लड़ें 2019 में, वहाँ से लड़ें संभल से, तो बुरी तरीके से हारे और हारने के अलावा ये वहाँ पे ज़्यादा बोल नहीं पाए। पब्लिक ने बाद में इनका जब ये चुनाव परिणाम आ गए हैं तो कुछ जगह बधाई देने गए थे तो पब्लिक ने इनको दौड़ा लिया था। दूसरी ये वो पोजीशन है कि जैसे आप समझ लिए भस्मासुर, संभल में ये पोजीशन कर दी कांग्रेस में, संभल में कांग्रेस इतनी मजबूत थी, आज कांग्रेस वहाँ पे बहुत पीछे हो गई, लखनऊ में बहुत पीछे हो गई।
acharya pramod pramod krishnam ने जो Priyanka Gandhi Vadra को दुर्गा कहा है, ये कहकर वो क्या साबित करना चाहते हैं? क्योंकि कांग्रेस की स्थिति वैसे भी ज़्यादा अच्छी नहीं है और Rahul Gandhi मुश्किल में फंसे हैं, Priyanka Gandhi Vadra कहीं ना कहीं पार्टी को संभालने की कोशिश कर रही है, तो ऐसा कह के वो क्या संदेश देना चाहते हैं?
देखिए, संदेश इनका यह है, प्रमोद कृष्णम जी स्वयं में बहुत डिस्प्यूटेड हैं, कहीं कल्कि भगवान के वो बन जाएंगे, कहीं कुछ। कल के भगवान का जब जन्म होगा वो एक भगवान थे, ये कहीं कुछ नहीं है, ये पुजारी लायक भी नहीं है। इनकी आप अंदाज़ा लगा लीजिए, आज ये अभी कुछ दिनों पहले जब इलेक्शन हुआ उस समय इन्होंने क्या किया था, एक, एक बहुत बड़ा अपराधी था जिसका नाम था विकास दुबे। विकास दुबे की बहू जो थी उसके लिए ये पैरवी कर रहे थे, उसको टिकट दिलाई, उसको चुनाव लड़वाया। ये इनका इतिहास रहा है।
कल्याणपुर विधानसभा से उनको इन्होंने चुनाव लड़वाया और प्रमोद कृष्ण जी ने बड़ा पैसा खर्च किया, बड़े उससे इनका सिर्फ Media में बने रहना और किसी तरह से ये सपाई भी हैं, भाजपाई भी हैं, कांग्रेसी भी हैं और इनका अंदाज़ा यहाँ से लगा लीजिए कि राजस्थान से राज्यसभा में या विधान
मेरा, मेरा सवाल ये है कि क्या, अ, जिस तरीके से चलो, अ, ये कहा जाता है कि लड़कियां जो हैं वो देवी का रूप होती हैं, उन्होंने दुर्गा Priyanka Gandhi Vadra को कहा है, तो लेकिन क्या congress party के लिए वो, अ, इस तरीके से दुर्गा साबित होंगी? क्या कुछ कर पाएंगी? क्या कांग्रेस को बेहतर स्थिति में ला पाएंगी? क्या Priyanka Gandhi Vadra के बस में वो है?
देखिए, ये बड़ी गलत बात है। ऐसे राहुल को भी राम बोला गया, प्रियंका जी ने राहुल की तुलना की, तो इन सब चीज़ों कोई कुछ बोल रहा है, कोई उनको शूर्पणखा कह रहा, कोई कुछ कह रहा, ये सब देखिए राम से तुलना करना बिल्कुल गलत है। तो रेणुका ने जो कहा था, रेणुका जी का भी अपना आप स्टेटस समझ लीजिए, पहले तेलुगु देशम में थी, अब उनका काहे का वो है, और उन्होंने ये भी बोला कि मैंने नहीं कहा था।
नहीं कहा था।
अब कुछ भाजपा ये भी कहने लगे, इनको कहने लगे, तो शूर्पणखा कहना भी बिल्कुल गलत है। प्रियंका का अपना एक स्तर है, मगर प्रियंका को maa durga कहना ये चीज़ हिंदुस्तान की जनता बर्दाश्त नहीं करेगी। उन maa durga बनने के लिए उनके पद चिन्हों पे चलना पड़ेगा। आप सनातनी उसको वो फॉलो करना, और इनको भी राम बनने के लिए राम के तरीके त्याग करना पड़ेगा। हाँ ठीक है रामचंद्र जी का, मगर वो स्टेटस नहीं है। और ये कहना, और कहने वाला कौन है? प्रमोद कृष्ण, जिनकी आपको बताना है अशोक गहलोत से राज्यसभा टिकट चाहते थे, जब नहीं हुआ तो अशोक गहलोत ने उस समय एक बयान दिया था श्रद्धा के खिलाफ, तो इन्होंने तुरंत ही बोला। वहीं पे जो बिल्किस बानो वाला कांड हुआ है उसमें ग्यारह लोग आरोपित थे, उस पे चुप रहे। इनका ये रहा कि BJP से भी ये चाह रहे हैं टिकट, उससे भी चाह रहे हैं, मगर BJP वाले चूँकि इनको ले नहीं रहे हैं। आज भी अगर इनको कोई पार्टी विधान परिषद वहाँ ले ले तो ये चले जाएंगे। ये डिस्प्यूटेड व्यक्ति रहे हैं।
मेरा सवाल आपसे ये है कि आप Priyanka Gandhi Vadra को दुर्गा कहा गया है, लेकिन जिस तरीके की भाषा का वो इस्तेमाल कर रही है, जिस तरीके से उन्होंने कहा है कि देश का प्रधानमंत्री कायर है, उस पर लानत है, और इतना ही नहीं, ना जाने कितने, अ, ऐसे शब्दों का इस्तेमाल वो कर चुकी हैं, काले कपड़े पहनकर वि-, विरोध करते हैं, क्या इस तरीके से वो दुर्गा साबित होती हैं?
देखिए, जिस तरह से काले कपड़े का उसकी एक वजह है, असल में इनका जो चुनाव चिन्ह है वो पंजा है। वो इमाम हुसैन जो मैदान करबला में जिन्होंने शहादत दी थी, इमाम हुसैन जो पूरे दुनिया में उनका एक है कि जिल्लत की ज़िंदगी से बेहतर है इज्जत की मौत, तो उनका एक पैगाम था, इंदिरा जी ने उसी को सिंबल को लिया। एक काले कपड़े, चूँकि शिया हजरात में काले कपड़े पहने जाते हैं इसलिए आए, और शिया उस पर इन लोगों की अकीदत भी है, चूँकि कश्मीर से ये लोग बिलोंग करते हैं, जहाँ से आए हैं वहाँ पे शिया हजरात बहुत अच्छा, मतलब काफ़ी उनका योगदान है देश के विकास में भी, देश के आज़ादी में भी। शिया हजरात कभी भी देशद्रोहिता में नहीं रहा। तो ये लोग चूँकि उनसे प्रभावित हैं तो ये काले कपड़े पहन के आए थे, और चूँकि इनका सिंबल भी है, परंतु दुर्गा से तुलना करना ही गलत है। अगर शिया हजरातों को भी मालूम हो जाए तो वो भी नहीं मानेंगे कि इनको दुर्गा, और दुर्गा कहना मतलब एक बहुत भद्दा मजाक है। दूसरी बात, होना ये चाहिए कि आपको याद होगा जिस समय जनता वो थे, जब राजीव गांधी प्रधानमंत्री थे तो एक यही मामला हुआ था, तब 106 विपक्ष के सदस्यों ने इस्तीफा दे दिया था। इस समय कांग्रेस के जितने सदस्य हैं, अगर ये इस्तीफा दे दें और इस्तीफा दे के सड़कों पे आ जाएं तो बात दूसरी होगी, तो ये पता चलेगा। हालांकि Rahul Gandhi ये चाहते हैं और प्रियंका जी भी चाहती हैं, इन्होंने दो तीन दिन कोशिश की ज़बरदस्त वो हो जाए इंदिरा गांधी के, जो इन्होंने भाषण दिया प्रियंका जी ने कल, उसमें क्या था, बाद में बोला जय हिंद, मैं चाहती हूँ, मैं कहती हूँ, मैं बोलती हूँ, ये सब जो है इंदिरा जी की नकल की कि वो गुजर गई हैं। उन्होंने उन्नीस सौ इकहत्तर का बाहर का कश्मीर उसको बांग्लादेश को अलग किया था, इन्होंने ऐसा कुछ भी नहीं किया। इनके रॉबर्ट वाड्रा की जो ज़मीनें हैं।
मेरा सवाल आपसे ये है कि congress party तो आ, ऐसी राजनीति करती है कि अगर जहां हिंदू आ, की बात आती है तो मंदिर चले जाते हैं, मुस्लिम की बात आती है तो मस्जिद चले जाते हैं, इस तरह की राजनीति उनकी रही है। राम मंदिर के फैसले को उन्होंने स्वीकार करने में बड़ी देर लगा दी और उस पर भी लगातार सवाल उठाए। तो कहीं ना कहीं इनकी राजनीति जिस तरीके से तुष्टिकरण की रही है, लेकिन जैसे ही चुनाव आते हैं, जैसे ही पार्टी मुश्किल में लगती है, तो राज्यों के हिसाब से इनके जो कहीं ना कहीं धर्म है, इनका जो आस्था है वो बदलती रहती है। इस पर आप क्या कहेंगे?
देखिए, इनकी आस्था की ये पोजीशन है, मैं आपको बता रहा हूँ कि जो भी ये राजनीति में इतने चपल हैं और वही राजनीति का जो टैक्ट है, अब वो BJP भी इनके टैक्ट को जान गई, इसलिए पोजीशन हो गई डाल डाल और पात पात। भिमडी में एक दंगा हुआ जब इंदिरा जी गई, हम वही Rahul गांधी की बात कराना है, वही वही मतलब मेन बात आना।
हम बात Rahul Gandhi की कर हाँ।
तो इस परिवार ने क्या किया, भिमडी में भी काफ़ी मुस्लिम मारेंगे तो इंदिरा जी ने कहा भाई आपने जिसको Vote दिया था पहले वही बजाय। तो इस परिवार में खासियत रही राजनीति का फ़ायदा उठाना, मुस्लिम प्लस मुस्लिम का Vote लेना और मुस्लिम के साथ वो भी करना। Rahul Gandhi और Priyanka Gandhi ने गुजरात में इतना भद्दा मजाक किया है मुसलमानों के साथ। जब वहाँ विधानसभा चुनाव हुए तो वहाँ के मुस्लिमों ने कहा कि आप न मज़ार जाइए न मस्जिद जाइए, हम लोग सब आपको Vote देंगे, आप हिंदू Vote कुछ पॉकेट में कर लीजिए। उसके बाद जब चुनाव में हार गए तो ये किसी मुस्लिम को उन्होंने धन्यवाद नहीं दिया। वहाँ का मुस्लिम आज भी इस बात को नहीं बोला है कि तीन तीन विधानसभा में मैं देता हूँ आपको Vote. अब मुस्लिम भी ये समझ गया है कि ये हमको सिर्फ Vote Vote बैंक बनाए हुए हैं, लालीपॉप ला देते हैं। इन्होंने कई बार उर्दू को राजभाषा किया यूपी वगैरह, मगर उर्दू लागू कहीं नहीं की। कुल मिलाकर के मुसल, मुस, मुस्लिम समाज को सबसे ज़्यादा अगर किसी ने बेवकूफ़ बनाया तो कांग्रेस ने बनाया। ये Vote की राजनीति के लिए कर रहे हैं।
हाँ, तो मेरा सवाल यही है कि आ, आने वाले वक्त में आपको क्या लगता है अगर कांग्रेस इस तरह की ही राजनीति करेगी, यानी अब मुश्किल में है तो उन्हें दुर्गा याद आ रहे हैं, उन्हें राम याद आ रहे हैं, कभी वो भगवान श्री कृष्ण का जिक्र करते हैं, लेकिन जब वो आ, चाहे बात दक्षिण भारत की की जाए, जब वहाँ पहुँचते हैं तो वो आ, अलग तरह की आस्था दिखाते हैं, तो इसका कितना खामियाजा कांग्रेस को आगे आने वाले वक्त में भुगतना पड़ेगा?
देखिए, कांग्रेस को इसका खामियाजा बहुत ज़्यादा भुगतना पड़ेगा। जो जिस तरह से प्रमोद कृष्णम जैसे लोग एक मध्य प्रदेश का एक नेता है, वो बिल्कुल घर पे बैठा था, उसको उसके घर से जो है वो स्किट वगैरह लिख के दे देती, काफ़ी बूढ़ा हो गया, उसको कई चालीस दिन का यहाँ नाश्ता मिल गया, आ गया। कई नेता उसमें ये भी लगा हुआ है, देखिए खड़गे जी को लगभग चालीस पैंतालीस उसके आधे लो, लोगों को खड़गे जी मिल गया, उनके लड़के को टिकट मिल गया। प्रमोद कृष्ण भी इसीलिए लगे हैं शायद हमको कुछ मिल जाए। और दुर्गा कहना ये आप सुन ले चाटुकारिता की हद है। और अगर ये सोनिया जी से कह देते, सोनिया जी में आदत है कि ज़्यादा चाटुकारों को थोड़ा दूर रखती हैं ये सोनिया, इसीलिए उन्होंने मनमोहन सिंह को बनाया था। उन्होंने राहुल को ज़्यादा पसंद नहीं किया, राहुल को ज़्यादा, चूँकि वो जानती थी कि राहुल देश नहीं चला सकते थे। ये मनमोहन सिंह की थी, मनमोहन सिंह ने दस साल शासन कर लिया, ये एक साल नहीं कर सकते हैं। और मनमोहन सिंह एक योग्य होते हैं, नरसिंहा राव थे जो शासन कर गए, ये नहीं कर सकते। किसी ने इन लोगों ने दुर्गा नहीं कहा, मनमोहन सिंह ने कभी भी प्रियंका गांधी को दुर्गा नहीं कहा। ये था पहले, ये नहीं था, इस तरह की चम्मचगिरी नहीं थी कि कोई दुर्गा अगर कहा है तो प्रमोद कृष्ण जी को तुरंत साष्टांग दंडवत करना चाहिए। नवदुर्गा है, रोजाना सुबह उठ करके जाएं, वहाँ पे साष्टांग दंडवत करें, फोटो भी हिंदुस्तान की जनता प्रमोद कृष्ण को और इनको निश्चित संबल से टिकट मिल जाएगी, राज्यसभा से मिल जाएगी और ये सांसद होंगे। मैं प्रमोद कृष्ण को सलाह देता हूँ, इधर से थोड़ा सा मोतियाबिंद है बेचारों को तो थोड़ा तकलीफ में है, और इधर सावन आ रहा, इसके पहले काम कर लें सावन में इनको। और ये आप समझ लीजिए कि ये खुद क्या है, अगर वो दुर्गा है तो ये ये क्या राक्षस है, क्या है, या देवता है, या अपने को बता दें ये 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 क्या भगवान शंकर हैं? कभी नहीं हो सकते प्रमोद कृष्ण, कभी भगवान शंकर नहीं हो सकते हैं, हैं? अगर वो दुर्गा हैं तो कभी नहीं हो सकते हैं ये ये ना ही गणेश जी हो सकते, ना ये कार्तिक हो सकते हैं। तो ये तो बताएं ये खुद क्या है? पता चला वही है कि नाच ना आवे आंगन टेढ़ा। इनकी भी पोजीशन, ये डांस भी कर लेते हैं, आपको इनके बारे में बता दें, डांस भी कर लेते हैं। एक बार एक प्रेस कॉन्फ्रेंस ये जाते हैं, प्रेस में अपनी सेटिंग करके जाके बैठ जाते हैं एक, और ये कई बार भगाए भी गए हैं और इनका कई बार स्वागत इन, मगर ये पहले व्यक्ति हैं अपने खरीदे हुए फूलों से स्वागत करा लेते हैं, फिर इनका जो स्वागत होता है और चीज़ों से होता है।
तो ये थे अजय Patrkaar जी, जिनका साफ तौर पर कहना है कि प्रमोद कृष्ण ने जो Priyanka Gandhi Vadra को दुर्गा कहा है वो सिर्फ चाटुकारिता है और कहीं ना कहीं आने वाले वक्त में टिकट पाने का एक तरीका है, जो कि उन्होंने Priyanka Gandhi Vadra को खासतौर पर दुर्गा कहा है। अगर यही बात वो sonia gandhi को कहते तो कहीं ना कहीं sonia gandhi उन्हें दूर का रास्ता दिखा देती। तो ये थी राय अजय जी की, जो कि इस पूरे मामले पर उन्होंने हमसे बातचीत की।